नमस्कार, VKBNews के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Nagpur महानगर पालिका चुनाव में भाजपा के 70 फीसदी नगर सेवकों की कटेगी टिकट। दो बार हुआ सर्वे, नगर सेविकाओं पर गिरेगी गाज। कोविड के कारण अनाथ हुए बच्चों को राज्य सरकार की ओर से पाँच लाख की आर्थिक मदद। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के हाथों हुआ प्रमाण पत्र का वितरण। और पारशिवनी में फोन के विवाद में दोस्त ने ही की दोस्त की हत्या।
और अब खबरें विस्तार से।
किसी भी चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की तैयारी सबसे अधिक नियोजनबद्ध होती है, ये कहे तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। अब तो बीजेपी की उम्मीदवारी पाने वालों की कतारें लगती हैं। आगामी समय में Nagpur महानगर पालिका का चुनाव होने वाला है, तो यहाँ भी पार्टी ने अभी से उम्मीदवारों को तय करना शुरू कर दिया है। विद्यमान नगर सेवकों और नगर सेविकाओं के पाँच वर्षों के कार्यों, नागरिकों के साथ व्यवहार, उसके द्वारा किए गए समाज कार्य, कार्यकर्ताओं को साथ लेकर चलने की नीति सहित कई बिंदुओं पर पार्टी ने दो बार गोपनीय सर्वे कर रिपोर्ट कार्ड तैयार कर लिया है। सूत्र दावा कर रहे हैं कि मौजूदा नगर सेविकाओं में से 80 फीसदी टिकट इस बार कटने वाली है और उनकी जगह नए चेहरों को मौका दिया जाएगा। वहीं नगर सेवकों के भी 70 फीसदी टिकट कटने की चर्चा चल रही है। दरअसल पार्टी सर्वे में ये सामने आया है कि पार्टी कार्यकर्ताओं में ही अधिकतर नगर सेविकाओं के प्रति नाराजगी है, क्योंकि उन्होंने पाँच वर्षों में कुछ खास नहीं किया। महानगर पालिका की सभा में भी 80 फीसदी नगर सेविकाओं ने अपना मुंह तक नहीं खोला। अपने क्षेत्र की समस्याओं और विकास कार्यों को लेकर भी वे गंभीर नहीं रही, जिससे प्रभाग में उनके प्रति नागरिकों में भी नाराजगी है। महानगर पालिका में महिलाओं को 50 फीसदी आरक्षण है। एक सौ इक्यावन सदस्यों वाली Nagpur महानगर पालिका में वैसे तो छिहत्तर नगर सेविकाएं होनी चाहिए, लेकिन ओपन वर्क से भी चुनाव लड़कर जीतने के चलते कुल इक्यासी नगर सेविकाएं हैं। इनमें इकसठ बीजेपी की है। सभी का कार्यकाल फरवरी 2022 में समाप्त हो रहा है, जिसके चलते सिटी में राजनीतिक हलचल तेज हो गई है। इस बार तीन सदस्यीय प्रभाग रचना प्रणाली से चुनाव होना है। पचास फीसदी महिला आरक्षण के चलते उन्हें टिकट तो मिलनी ही है, लेकिन भाजपा अस्सी फीसदी के चेहरे बदलने वाले हैं। बीजेपी की इकसठ नगर सेविकाओं में से पांच ने तो अपने प्रतिद्वंद्वी पुरुष उम्मीदवारों को पराजित किया था। बीते पंद्रह वर्षों से बीजेपी की सत्ता है। पार्टी में नए कार्यकर्ताओं को अब आशा है कि उन्हें उम्मीदवारी देकर पार्टी नगर सेवक बनने का मौका देगी। पार्टी नेताओं ने भी इस बार नए चेहरों को मौका देने की मंशा जताई है, जिसके चलते किसकी टिकट कटेगी और किसकी बचेगी, इस पर चर्चाओं का दौर चल रहा है।
कोविड महामारी में अपने माता पिता दोनों खो देने वाले अनाथ बच्चों को राज्य सरकार की ओर से पाँच पाँच लाख रुपयों की मदद की गई है। जिले के बावन ऐसे बच्चों को पालक मंत्री नितिन राउत के हाथों पाँच लाख रुपयों के फिक्स डिपॉजिट का प्रमाण पत्र व अनाथ प्रमाण पत्र प्रदान किया गया। जिलाधिकारी कार्यालय सभागृह में आयोजित कार्यक्रम में जिलाधिकारी विमला आर, जिला महिला व बाल विकास अधिकारी अपर्णा कोल्हे, डीएचओ डॉक्टर दीपक सेलोकर, बाल कल्याण समिति अध्यक्ष राजीव थोरात सहित अन्य अधिकारी मौजूद थे। बताया गया कि जिले में इकहत्तर अनाथ बालक हैं, जिसमें से इकसठ के बैंक खाते खोले गए हैं। बावन बच्चों की रकम सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में जमा की गई है। इक्कीस वर्ष आयु पूर्ण होते ही उन्हें रकम मिलेगी। राउत ने कहा कि कोरोना महामारी का सामना पिछले लगभग दो वर्ष से कर रहे हैं। पहली व दूसरी लहर का सामना करते समय मेरी पहली प्राथमिकता लोगों की किसी भी तरह सुरक्षा करने की थी, जिसके सारे उपाय योजना तेजी से करने का प्रयास किया गया। सभी को उपचार मिले, ऑक्सीजन की कमी न हो, ऑक्सीजन की कमी न हो, बेड उपलब्ध हो, इस पर उल्लेखनीय कार्य स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से किया गया। अब जिले में कोरोना कम हो गया है, लेकिन संकट अभी भी टला नहीं है। तीसरी लहर आ सकती है, ये विशेषज्ञों का कहना है। इसलिए नागरिकों को अभी भी सतर्क रहने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि कोरोना से अनेक लोगों ने अपने रिश्तेदार, दोस्त गंवा दिए हैं। अनाथ बच्चों का दुख तो बयां भी नहीं किया जा सकता, लेकिन सभी के साथ सरकार खड़ी है। फोन नहीं देने की मामूली बात को लेकर एक दोस्त ने अपने दूसरे दोस्त की हत्या कर दी। यह घटना पारशिवनी के शिवाजी चौक पर घटी। बुधवार को ही पारशिवनी के कुआरा भीमसेन के रवि वाड़ी भस्मे की हत्या के मामले की स्याही अभी सूखी भी नहीं थी कि शनिवार को एक और हत्या हो गई। इस घटना से पुलिस का सिर दर्द और बढ़ गया। वहीं परिसर में दहशत व्याप्त है। जानकारी के अनुसार पालोरा निवासी मृतक प्रीतम उर्फ मोनू कामड़े और आरोपी आयुष संजय वालके दोनों अच्छे दोस्त थे। आयुष वालके पारशिवनी के एक पान टपरी पर काम करता था। मृतक प्रीतम इसी पान ठेले से हमेशा खर्रा लिया करता था। वह घटना के दिन फोन नहीं लाया था। उसने आयुष को फोन मांगा, लेकिन आयुष ने फोन नहीं दिया। इस बात को लेकर प्रीतम ने आयुष के साथ गाली गलौज की। दोनों में विवाद बढ़ गया। वहां मौजूद लोगों ने दोनों का झगड़ा छुड़ाया। इसके बाद आयुष अपने घर चला गया। इसके बाद प्रीतम ने उसे फिर फोन किया और शिवाजी चौक पर आने को कहा। धमकी देते हुए प्रीतम ने कहा कि तू नहीं आया तो तेरे घर मैं आ जाऊंगा। इसके बाद आयुष उससे मिलने शिवाजी चौक में आया। इस दौरान आयुष ने प्रीतम से कहा कि तूने मुझे गाली क्यों दी। फिर दोनों में विवाद हुआ और गुस्से में आकर आयुष ने लकड़ी से उसके सिर पर वार कर दिया, जिससे प्रीतम गंभीर रूप से घायल हो गया। उसे पारशिवनी के ग्रामीण अस्पताल ले जाया गया। पश्चात उसे Nagpur मेडिकल में रेफर किया गया, जहां उपचार के दौरान प्रीतम की मृत्यु हो गई। पारशिवनी पुलिस ने आरोपी आयुष के खिलाफ मामला दर्ज किया है।
कृषि उत्पन्न बाजार समिति एपीएमसी की कार्यकारिणी के चयन के लिए शनिवार को सुबह से ही वोट डाले गए। व्यापारी वर्ग में काफी ज्यादा उत्साह देखने को मिला। चुनाव में कुल उनहत्तर दशमलव चौबीस फीसदी वोटिंग हुई। तीन हजार दो सौ इकतीस लोगों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। कृषि उत्पन्न बाजार समिति एपीएमसी की कार्यकारिणी के चयन के लिए शनिवार को सुबह से ही मतदाता मतदान केंद्र में आ रहे थे और अपने मताधिकार का उपयोग कर रहे थे। उम्मीदवारों के साथ साथ कई विधायक भी इस दौरान उपस्थित नजर आए। आड़तिया व्यापारी वर्ग में दो हजार दो सौ तिरालीस वोटों में से एक हजार छह सौ बहत्तर लोगों ने अपने मताधिकार का उपयोग किया। यह चौहत्तर दशमलव सत्तावन प्रतिशत फीसदी रहा। आज यानी रविवार को वोटों की गिनती शुरू होगी और शाम तक रिजल्ट आ जाएगा। सहकार पैनल के साथ साथ शेतकरी परिवर्तन पैनल की नजर भी इसी सीट पर थी। शेतकरी पैनल को उम्मीद है कि इस वर्ग में वह सेंध लगाने में सफल होगा। दो में से कम से कम एक सीट उनके खाते में आ जाएगी। इसके लिए विधायक जोर आजमाइश कर रहे थे। दोनों पक्षों की दिलचस्पी के कारण ही वोट का प्रतिशत काफी अच्छा रहा। शेतकरी पैनल के लिए कई विधायक मतदान स्थल पहुंचे और जायजा भी लिया। ये रविवार को ही पता चल पाएगा कि लोगों ने किसके पक्ष में अपना निर्णय दिया है। बेटे ने ही पिता को मौत के घाट उतारने का मामला बुल्ढाना में सामने आया है। खून के ही आरोप में सजा भोग रहे आरोपी बेटे ने ही दोस्त के साथ मिलकर अपने पिता की हत्या कर दी थी। संग्रामपुर तहसील के वरवट बकाल के संगीत राजाराम इंगले के बेटे ने ही दोस्त के साथ मिलकर अपने पिता की हत्या कर दी। घर में रखे लकड़ी के डंडे से प्रहार कर घर में ही मौत के घाट उतार दिया। सुबह जब परिसर में घटना की जानकारी मिली तो खलबली मची। आरोपी पहले से ही हत्या के मामले में जेल में सजा काट रहा था। कुछ दिन पहले ही वो पैरोल पर छुटकर घर आया था, लेकिन शराब के नशे में उसने अपने पिता को ही मार दिया। घटना की जानकारी पुलिस को ना मिले इसलिए दोस्त की मदद से लाश को ठिकाने लगाने की भी कोशिश की गई, लेकिन पुलिस ने मामले का पता लगाकर आरोपी को गिरफ्तार किया।
वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है।
डीजल की कीमतों में वृद्धि का असर जंगल सफारी पर पड़ने लगा है। अब पेंच में सफारी करने वाले पर्यटकों को अधिक शुल्क देना होगा। दिवाली की छुट्टियों से पहले शुल्क बढ़ाए जाने से जेब जल्दी हल्की होगी। मुंबई में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की उपस्थिति में आयोजित टाइगर फाउंडेशन नियामक मंडल की बैठक में जिप्सी और गाइड के शुल्क में वृद्धि पर मुहर लगा दी गई। इस संबंध में मुख्यमंत्री ने प्रस्ताव तैयार कर भेजने के निर्देश दिए। पेंच व्याघ्र प्रकल्प में पिछले तीन वर्षों से पर्यटन शुल्क में वृद्धि नहीं की थी, लेकिन डीजल की कीमतों में वृद्धि के बाद से जिप्सी चालक, मालक और गाइड द्वारा शुल्क बढ़ाने की मांग क्षेत्र संचालक के पास की गई थी। इसके अनुसार पेंच के क्षेत्र संचालन रवि किरण गोवेकर ने मुंबई में आयोजित बैठक में उक्त मुद्दा रखा। मुख्यमंत्री ने आवश्यकता के अनुसार जिप्सी और गाइड के शुल्क में वृद्धि को हरी झंडी दी। इस संबंध में प्रस्ताव प्रधान मुख्य वन संरक्षक वन्यजीव कार्यालय के माध्यम से भेजने के निर्देश दिए। पेंच में फिलहाल जिप्सी के लिए दो हजार रुपये लगे हैं, लेकिन अब दो हजार पाँच सौ रुपये वसूले जाएंगे। वहीं गाइड का शुल्क में श्रेणी के अनुसार तीन सौ पचहत्तर, चार सौ पच्चीस और चार सौ पचहत्तर रुपये किया जाएगा। यानी एक बार की सफारी के लिए पर्यटकों को एक जिप्सी के करीब तीन हजार रुपये देने पड़ेंगे। राज्य भर के सभी छह टाइगर फाउंडेशन के क्षेत्र संचालकों द्वारा दर वृद्धि का मुद्दा उपस्थित किए जाने से सभी को प्रस्ताव तैयार करने के आदेश मुख्यमंत्री ने दिए। जिला नियोजन समिति और संजय गांधी निराधार योजना समिति में शिवसेना को निर्धारित फॉर्मूले के अनुसार नियुक्तियां नहीं देने से पार्टी पदाधिकारियों व नेताओं में नाराजगी है। कांग्रेस नेताओं पर शिवसेना के पदाधिकारियों ने अन्याय का आरोप लगाते हुए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से शिकायत करने का निर्णय बैठक में लिया है। शनिवार को रवि भवन में हुई बैठक में जिले के शिवसेना पदाधिकारियों का उपचुनाव में हाल व जिला स्तरीय समितियों में हो रहे अन्याय के संदर्भ चर्चा की गई। सांसद कृपाल तुमाने, विधायक आशीष जायसवाल, जिला प्रमुख राजू हरने, संदीप इटकेलवार, संपर्क प्रमुख सुधीर सूर्यवंशी की उपस्थिति में हुई इस बैठक में कुछ कार्यकर्ताओं ने तो राज्य में सेना का मुख्यमंत्री होते हुए भी जिले में पार्टी संगठन को मजबूत करने का प्रयास नहीं किए जाने का भी आरोप लगाया। नाराज कार्यकर्ताओं का आरोप है कि महाविकास आघाड़ी में सत्ता को समान हिस्सा देने के बाद भी जिले में कांग्रेस सेना कार्यकर्ताओं पर अन्याय कर रही है। मंत्री आघाड़ी में शामिल है, लेकिन सेना के कार्यकर्ताओं का काम नहीं होने देते हैं। कार्यकर्ताओं ने यह भी भड़ास निकाली कि जिला परिषद उपचुनाव में पार्टी पूरी ताकत से लड़े, लेकिन एक भी उम्मीदवार चुनकर नहीं आए। ऐसे ही रहा तो आने वाले नगर परिषद और नगर पंचायत चुनाव में विजय नहीं मिलेगी। बैठक में जिले के सभी पदाधिकारी व सदस्य उपस्थित थे। ये भी कहा गया है कि जिले के किसी भी तहसील में संजय गांधी निराधार योजना समिति में शिवसेना को स्थान नहीं मिला। कहीं भी पार्टी पदाधिकारी समिति अध्यक्ष नहीं है। डीपीसी निमंत्रित सदस्यों में केवल दो जगह दी गई है, जिससे पदाधिकारियों में निराशा है। तुमाने से मुख्यमंत्री के साथ जिले के पदाधिकारियों की बैठक आयोजित करने का प्रयास करने की मांग की गई।
कोविड काल की चुनौतियों ने निपटते हुए मध्य रेल Nagpur मंडल ने राजस्व के मामले में एक बार फिर रफ्तार पकड़ ली है। मंडल के तहत पार्सल लदान से अप्रैल 2021 से 15 सितंबर 2021 तक कुल सात करोड़ अड़सठ लाख इक्यानवे हजार दो सौ अड़तालीस रुपए के राजस्व प्राप्त हुए। ये जानकारी सूचना के अधिकार के तहत मांगी गई जानकारी से प्राप्त हुई। मंडल की ओर से बताया गया कि पार्सल विभाग ने कोविड काल के बावजूद वर्ष 2020-21 में पंद्रह करोड़ तैंतीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ अठारह रुपए का रिकॉर्ड आय अर्जित किया, जबकि इससे पहले वर्ष 2019-20 में पंद्रह करोड़ बासठ लाख तिरालीस हजार सात सौ बत्तीस और वित्त वर्ष 2018-19 में सत्रह करोड़ दो लाख नब्बे हजार पाँच सौ चौंतीस रुपये का राजस्व हासिल किया। वहीं पालतू जानवरों के परिवहन से भी Nagpur पार्सल विभाग को अच्छी खासी आय हुई। मंडल के तहत सितंबर 2021 तक 33 महीनों में कुल चौंतीस लाख उनसठ हजार टिकटें रद्द की गई। इस प्रकार मंडल ने 1 अप्रैल 2019 से 15 सितंबर 2021 के बीच रद्द टिकटों को लेकर यात्रियों को उनचालीस करोड़ अठारह लाख रुपए का रिफंड किए। उल्लेखनीय है कि कोरोना के कारण मार्च से जून 2020 तक देशव्यापी लॉकडाउन रहा। 2021 आते तक देश कोविड की पहली लहर से उबर रहा था और ट्रेनों का परिचालन भी गति पकड़ चुका था। हालांकि मार्च 2021 के अंत से दूसरी लहर ने जोर पकड़ लिया। संक्रमण पर रोक लगाने के लिए एक बार फिर ट्रेन परिवहन में कटौती करनी पड़ी। इस दौरान मंडल से भी बड़ी संख्या में ट्रेनें नहीं चली और बड़ी संख्या में टिकटें रद्द की गई थी। वहीं दूसरी ओर से इसी अवधि में Nagpur मंडल ने बिना टिकट और अवैध रूप से सफर करने वाले यात्रियों के खिलाफ भी कड़ी कार्रवाई जारी रखी। आरटीआई से प्राप्त जानकारी के अनुसार मंडल ने 1 अप्रैल 2019 से 15 सितंबर 2021 के बीच बेटिकट यात्रियों से बीस करोड़ तैंतीस लाख सोलह हजार सात सौ ग्यारह रुपये की भारी भरकम पेनल्टी वसूली। इस अवधि में कुल चार करोड़ तिरालीस लाख यात्रियों ने सफर किया और मंडल ने 927 करोड़ तीन लाख करोड़ रुपए की टिकटें बेची। Nagpur शहर में प्रभावी ठंड से पुलिस की गश्त हो, इसलिए सिटी पुलिस ने ई बिट सिस्टम प्रणाली अपनाई है। इस सिस्टम के जरिए आला अधिकारी गश्त करने वाले पुलिस वाहनों के गतिविधियों पर निगरानी करते हैं। रोजाना इसका पूरा डाटा कलेक्ट किया जाता है। यही कारण है कि गश्त करने वाले बीट मार्शल अब ज्यादा अलर्ट हो गए हैं। पहले इस ई बिट सिस्टम को डीसीपी नूरुल हसन ने प्रायोगिक तौर पर अपने जोन में शुरू किया था। ये प्रणाली वाकई में कारगर साबित हो रही थी, इसलिए पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने उसे पूरे शहर में लागू करने के निर्देश दिए हैं। ई बिट सिस्टम बनाने वाली कंपनी को शहर भर के सार्वजनिक स्थान, एटीएम, खुले मैदान, महिलाओं की सुरक्षा से जुड़े संवेदनशील स्थान, बगीचों और मार्केट परिसरों में भी क्यूआर कोड वाले स्टिकर लगाने को कहा गया है। कुल 1600 जगहों पर पुलिस द्वारा निर्धारित किए गए स्थानों पर ये स्टिकर लगाए गए। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने इसका उद्घाटन डीआईजी दिलीप झलके के सेवानिवृत्त होने पर उनके हाथों से करवाया था।
पिछले ढाई महीनों से सभी थाने के बिट मार्शल इसी ई बिट सिस्टम के हिसाब से गश्त कर रहे हैं। पहले बिट मार्शल ने कब कहा कितने बजे गश्त लगाई, इसका डाटा नहीं मिल पाता था। नागरिकों द्वारा परिसर में गश्त न होने की शिकायत की जाती थी, लेकिन इस सिस्टम के जरिए सभी 1600 स्थानों पर पुलिस की गश्त होती है। परिसर में गश्त करते समय बिट मार्शल को अपने मोबाइल फोन से क्यूआर कोड स्कैन करना होता है। ये कोड स्कैन होते ही पता चल जाता है कि बिट मार्शल ने कितने बजे कहां पर दबिश दी और गश्त की। क्यूआर कोड लगाने वाली कंपनी रोजाना इसका डाटा जमा करती है। जोन स्तर पर डीसीपी को इसका डाटा भेजा जाता है। इसीलिए गश्त करने वाले बिट मार्शलों को सभी स्थानों पर जाकर अपनी हाजिरी लगाना अनिवार्य है। इसे पुलिस की गश्त प्रणाली में सुधार आया है। ऊर्जा मंत्री नितिन राउत ने कहा कि बिजली व्यवस्थाओं के कारण होने वाली दुर्घटनाओं को रोकने के लिए सरकार द्वारा विभिन्न निवारक उपाय जारी किए गए हैं। अगर इस पर अमल किया जाए तो निश्चित तौर पर हादसों से बचा जा सकता है। इसलिए ऐसे उपायों को प्रभावी ढंग से लागू किया जाना चाहिए। ऊर्जा मंत्री Nitin Raut fire and security association of India के Nagpur चैप्टर द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि बिजली के शॉर्ट सर्किट की वजह से पिछले कुछ महीनों में हादसे हुए, जिनमें कई लोगों की जान चली गई। हालांकि इन घटनाओं को टाला भी जा सकता था। विद्युत उपकरणों का उपयोग करते समय दुर्घटनाओं को रोकने के लिए निवारक उपाय आवश्यक है। इसके लिए ऊर्जा मंत्री के रूप में मैंने खुद पहल की और एक शासन निर्णय जारी किया। अब इसे प्रभावी ढंग से लागू करने की जरूरत है। उपकरणों का ऑडिट नहीं होना है कारण बिजली के उपकरणों के उचित रखरखाव की कमी के कारण अक्सर आग लग जाती है, लेकिन इसके लिए सीधे तौर पर बिजली वितरण कंपनी को जिम्मेदार ठहराया जाता है। कार्यालय, थिएटर, अस्पताल, मॉल या घर में उपकरणों को व्यवस्थित रखने की जिम्मेदारी संबंधित की होती है। इन उपकरणों के ऑडिट न होने से बड़ा हादसा होता है। किसी भी भवन का निर्माण करते समय अन्य पहलुओं को गंभीरता से लिया जाता है, लेकिन विद्युत व्यवस्था की गुणवत्ता और उसके उचित रखरखाव पर ध्यान नहीं दिया जाता है। मानव निर्मित दुर्घटनाओं को कम करने के लिए और बिजली व्यवस्था को सुरक्षित रखने के लिए आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल करना होगा।
तो सुबह के प्राइम टाइम News में अभी इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।